नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NMF news. चार जून को जब लोकसभा चुनाव के नतीजे आए तो bjp को बहुमत नहीं मिला। ऐसे में nitish kumar की पार्टी जेडीयू का बेहद अहम रोल हो गया, साथ ही चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी का भी रोल था। अब इन दोनों के साथ ही मोदी का तीसरा कार्यकाल चल रहा है, लेकिन तीसरे कार्यकाल में निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं सरकार थोड़ा दबाव में है, क्योंकि उनके खुद के साथी विरोध कर रहे हैं। एक तरफ chirag paswan लगातार आ, कई मुद्दों पर सरकार का विरोध कर चुके हैं और राहुल गांधी और अखिलेश यादव वाली भाषा बोल रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ अब जेडीयू में भी बड़ा खेल हो गया है, क्योंकि एक बड़ा इस्तीफा दिग्गज नेता का हुआ है। दिग्गज नेता का इस्तीफा होने के बाद कहा जा रहा है कि पंगा लेना kc tyagi को भारी पड़ गया। दरअसल kc tyagi की छुट्टी अब हो गई है राष्ट्रीय प्रवक्ता पद से जेडीयू के लिए, और बयानबाजी की वजह से उनका राष्ट्रीय प्रवक्ता पद कहा जा रहा है छीन लिया गया है। हालांकि बताया यह जा रहा है कि निजी कारणों की वजह से kc tyagi ने इस्तीफा दिया है और उनकी जगह अब नए राष्ट्रीय प्रवक्ता को तैनात भी कर दिया गया है, जिसके लिए पार्टी की तरफ से बयान भी आ गया है। खबर यह है कि बिहार में बड़ी सियासी हलचल हुई। राज्य में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन बिहार में विधानसभा चुनाव से पहले जेडीयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता kc tyagi ने अपने पद से इस्तीफा दिया। पार्टी की तरफ से कहा गया कि ये उनका निजी मामला है और उन्होंने अपने निजी कारणों का हवाला देकर पार्टी के प्रवक्ता पद से इस्तीफा दिया। जेडीयू ने kc tyagi के इस्तीफे के बाद नए राष्ट्रीय प्रवक्ता का तुरंत ऐलान भी कर दिया। kc tyagi की जगह अब राजीव रंजन प्रसाद को जेडीयू का राष्ट्रीय प्रवक्ता घोषित किया गया है। तो इससे आप समझ सकते हैं किस तरीके से kc tyagi को हटाया गया और जेडीयू नए प्रवक्ता भी अपना तैनात कर चुकी है। kc tyagi की जेडीयू में बहुत अच्छी पकड़ रही है, दिग्गज नेता हैं, कई मोर्चों पर kc tyagi पार्टी की तरफ से बोलते आए। तेज तर्रार प्रवक्ता और कुशल राजनेता के तौर पर वो हमेशा से जाने जाने लग, जाने जाते थे और nitish kumar के बेहद करीबी माने गए। हालांकि कुछ दिनों पहले kc tyagi ने लगातार चौंकाया जब विपक्षी दलों के एक ग्रुप में वो नजर आए और देश के विपक्षी दलों के एक ग्रुप में ने फिलिस्तीन के नेता से मुलाकात की और ऐसे में जब kc tyagi विपक्षी दलों के नेताओं के साथ नजर आए तो उसके बाद फिर एनडीए में कहा गया कि भगदड़ मचने वाली है। और इसके अलावा तमाम मुद्दों पर, चाहे वो लेटरल एंट्री को मुद्दा लेकर हो, चाहे आरक्षण के मुद्दे पर हो, kc tyagi ने एनडीए सरकार का विरोध किया, मोदी सरकार का विरोध किया। ऐसे में अब nitish kumar से शायद ये बर्दाश्त नहीं हुआ, इसीलिए kc tyagi ने इस्तीफा दे दिया है। और kc tyagi के इस्तीफा देने के बाद राजीव रंजन को प्रवक्ता पद पर, राष्ट्रीय प्रवक्ता पद पर तैनात कर दिया गया है। तो अब आप पूरा खेल समझिए कि किस तरीके से एक तरफ विपक्ष कह रहा था कि मोदी कमजोर हैं, तो दूसरी तरफ अब मोदी सरकार के फैसलों पर सवाल उठाने के चक्कर में nitish kumar ने कहीं ना कहीं kc tyagi के पर काट दिए हैं और उनका इस्तीफा हो गया है। भले ही बताया जा रहा हो कि यह निजी मामला है, लेकिन जिस तरीके से इस्तीफा हुआ और तुरंत नए राष्ट्रीय प्रवक्ता का ऐलान कर दिया गया, वो तमाम कहानियां बयां कर रहे हैं। तो देखना होगा कि आगे क्या कुछ खुलासा होता है। लेकिन जिस तरीके से kc tyagi आ, सरकार के तमाम मुद्दों का विरोध कर रहे थे, विपक्ष की भाषा बोल रहे थे, उसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ा है और JDU के राष्ट्रीय प्रवक्ता पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। ऐसे में इस खबर पर आपकी राय क्या है, कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।